उमरिया जिले की ग्राम पंचायद पड़वार को अब तक प्रधान मंत्री आवास योईना का लाव फून रूप से नहीं मिल पाया है जरूरत मंद कच्चे मकानों में रहे हैं आवास मिलने का अब तक इंतजार कर रहे हैं योईना को सिरू हुए 10 साल बीच चुके हैं आवेदन के बाद भी अनेक लोगों का नमबर अब तक नहीं आया है गरीब तपके के नागरिव तूटे फूटे घरों में गुजर बसर करने को विवस हैं गरामिनों का कहना है कि गराम पंचायत कारेले को अनेक बार लिखित में आवेदन देकर प्रधान मंतरी आवाज योईना का लाब देने की बात कही गई है एकिन गराम पंचायत पढ़वार के सचीव और सर्पंच का अटा रटाया जवाब होता है जबकि छेतर के राइनितिक और सामाजिक रूप से प्रभावी लोग संपन होने के बावजूद प्रधान मंतरी आवाज योईना का लाब जम कर उठा रहे है तो इधर कई लोगों का जीवन 6 अपरेल मकानों में गुजर गया है आदर सुनुच के लिए उमरिया जिले से राजसरी मिस्रा की रिपोर्ट आप इसकी सूचना दिये ग्राम पंचाइद में कि हमारा घर गिर रहा है आप पीया माबास का लाब मिले इसके लिए तो मैं बहुत परसान हुआ हूँ पर रात तक अभी नहीं मिले आप सर्पन सचिव जिसे इसकी मांग कियें नहीं मिल रहा है क्या बोल रहे हैं आप पूछे तो अंगलेलिस्टे में आए गये है और अभी तक नहीं आया है आपका क्या नाम है कहां के है पढ़वार के, ठीक धनवाद, जी मताराम बताईए आपका क्या नाम है, रेत बाई, जी ये बताईए आपको पिया मावास का लाभ नहीं मिला अभी, तब, कुछ नहीं, कुछ नहीं मिला, आप सरपंच सचिव से इसकी मांग किये, सब से किये, सकेटरी से सरपंच से सब से, तो क्या बोले अब जब मिलता ही नहीं है तो दुवारा कुछ नहीं कहें जी यह कौन से पंचाइद लग रही है पड़वार पड़वार लग रही है